नमस्कार दोस्तों, मैं धर्मेंद्र कानपुर उत्तर प्रदेश से बात कर रहा हूँ और आज मैं आप सभी से UGC NET JRF exam से रिलेटेड अपने अनुभव शेयर करने जा रहा हूँ, ख़ासतौर से उन छात्रों के लिए जो भविष्य में अपने सेवाएँ एज अ प्रोफेसर यूनिवर्सिटीज़ या डिग्री कॉलेजों में देना चाहते हैं। तो आगे कुछ कहने से पहले मैं सबसे पहले धन्यवाद करना चाहूँगा डॉक्टर Venudhar Routiya सर का, क्योंकि उनके माध्यम से हम आप सभी को इतनी अच्छी जानकारियाँ प्राप्त हो रही हैं। उनके मार्गदर्शन में हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति करने में ये जानकारियाँ काफ़ी सहायक सिद्ध हो रही हैं। तो मैं दोबारा तहे दिल से मैं उनको धन्यवाद करना चाहता हूँ। धन्यवाद सर। अब आगे बात शुरू करते हैं। मैंने सन 2017 जनवरी exam UGC NET JRF exam geography subject से क्वालिफाई किया है फर्स्ट अटेम्प्ट में। और जो बच्चे इस एग्ज़ाम की तैयारी में लगे हुए हैं तो उनको मेरी सलाह ये है कि जो मैंने अनुभव किया, जो मैंने तैयारी की, उसके अनुसार सबसे पहली चीज़ है कि आप अपना एक टाइम टेबल निर्धारण करें। बिना टाइम टेबल के आप वो तैयारी नहीं कर सकते जो आपको करनी चाहिए, क्योंकि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे वो UP PCS, IAS exam, UGC NET, JRF, PGT, TGT, कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम हो, उसके लिए आपको पहले अपने मुताबिक अपनी परिस्थितियों के अनुसार एक टाइम टेबल बनाइए, समय सारणी बनाइए कि किस समय किस विषय को पढ़ना है। तो टाइम टेबल बनाने से एक फ़ायदा ये होगा आपको कि आप समय पर अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकेंगे और कंप्लीट करने के साथ ही अपने सब्जेक्ट का कई बार आप रिवीजन भी कर सकते हैं। तो फर्स्ट फर्स्ट थिंग इज़ आप टाइम टेबल का निर्माण करिए और दूसरी चीज़, सुबह जल्दी उठ के पढ़ने की आदत डालिए, देर रात तक ज़्यादा ना पढ़ें। ये दो चीज़ें ख़ास तौर से ध्यान रखिए। अब बात करते हैं सब्जेक्ट पे। तो जेआरएफ का एग्ज़ाम अगर आपको क्वालिफाई करना है तो सबसे पहली चीज़ होती है कि आपको अपने सब्जेक्ट पे कंट्रोल होना चाहिए। बिना सब्जेक्ट पे कंट्रोल या कमांड ना होने हो, होने पे आपको एग्ज़ाम निकालने में काफ़ी समस्या उत्पन्न हो सकती है। इसलिए पहली चीज़ है कि आप अपने सब्जेक्ट का अध्ययन इतनी अच्छे तरीके से करिए कि आपका सब्जेक्ट कमांड हो जाए। तो मैं कुछ किताब के नाम बता रहा हूँ ज्योग्राफी सब्जेक्ट से ख़ास तौर से, क्योंकि मैं ज्योग्राफी सब्जेक्ट है मेरा।
तो अगर आप चाहें तो इसको नोट कर सकते हैं और हो सकता है कि आपके पास ये किताबें ऑलरेडी पहले से उपलब्ध हों, आप इनका अध्ययन भी कर रहे हों। तो अगर आपके पास पहले से उपलब्ध हैं तो उनको अच्छे से पढ़िए, डीप स्टडी करिए। इसलिए मत पढ़िए कि मुझे JRF एग्ज़ाम क्वालिफाई करना है, इसलिए पढ़िए कि आपको भविष्य में एज अ प्रोफेसर बनना है, अपने ज्ञान और अपने नॉलेज को बढ़ाना है। तो कभी भी किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम को बीट करने के लिए मत पढ़िए, अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए पढ़िए कि मुझे आपको ज्ञान अर्जित करना है। और अपना कोशिश करिए कि सौ प्रतिशत देने का प्रयास करिए। सौ प्रतिशत तो मुश्किल होता है, लेकिन फिर भी आप अपने पोटेंशियल के अनुसार जितनी ज़्यादा से ज़्यादा आप मेहनत कर सकते हैं वो अपना प्रयास करिए। तो ज्योग्राफी की जहाँ तक बात करते हैं तो मैं कुछ सब्जेक्ट्स, ज्योग्राफी सब्जेक्ट से रिलेटेड कुछ किताब के नाम बता रहा हूँ, उनको आप नोट कर सकते हैं। और ये एक ऐसी किताबें हैं, वेल टेस्टेड किताबें हैं, सिर्फ NET JRF के लिए ही नहीं बिल बल्कि आप चाहे यूपी पीसीएस की तैयारी कर रहे हो, आईएएस प्री मेंस की तैयारी कर रहे हो, उसमें ये किताबें काम आएंगी। और ये किताब इतनी अच्छी वेल टेस्टेड किताब है, नेशनल फेम की बुक्स हैं, आपको शायद मालूम भी होगा। तो इनको आप परचेज़ करिए, इनका अध्ययन करिए। और ये आपको मालूम ही है कि सफलता का कोई शॉर्टकट नहीं होता है, मेहनत तो करनी पड़ेगी और आज की मेहनत भविष्य में आपको काफ़ी फ़ायदा पहुंचाएगी। तो आप किताबें नोट करिए। जहाँ तक बात करते हैं ज्योग्राफी में, फिजिकल ज्योग्राफी की बात करते हैं, भौतिक भूगोल, तो सविंदर सिंह की किताब आती है, बेस्ट किताब है सविंदर सिंह भौतिक भूगोल, आप ले सकते हैं। अब भौतिक भूगोल में उनकी कंप्लीट बुक आती है, भौतिक भूगोल जो चार टॉपिक्स हैं भौतिक भूगोल, जियोमॉर्फोलॉजी, ओशनोग्राफी, क्लाइमेटोलॉजी, बायोजियोग्राफी, इनकी कंप्लीट बुक आती है, एक में रहती है। या तो आप ये ले सकते हैं, अगर आप ये पढ़ चुके हैं और ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं तो सविंदर सिंह अलग अलग टॉपिक पे, ओशनोग्राफी अलग किताब आती है इनकी, बायोजियोग्राफी की अलग आती है, जियोमॉर्फोलॉजी किताब अलग आती है, तो आप अलग अलग भी ले सकते हैं। लेकिन एक किताब लेंगे ये भी काफ़ी पर्याप्त है। अगर आप पढ़ना चाहें तो अलग अलग इनकी किताबें ले सकते हैं। अब फिजिकल ज्योग्राफी आपका हो गया, सविंदर सिंह इज़ बेस्ट, ठीक है। बाकी और भी राइटर्स की किताब आती है, लेकिन सविंदर सिंह ने काफ़ी सरल भाषा में अच्छे से समझाया है, तो आपको कोई समस्या नहीं होगी पढ़ने में। अब भौतिक भूगोल में अगर बात करते हैं तो एक टॉपिक ऐसा है क्लाइमेटोलॉजी, जो कहें तो भूगोल का कोर है, और ये एक ऐसा टॉपिक है जिसको रट के काम नहीं चल सकता, इसको आपको समझना ही पड़ेगा, प्योर कॉन्सेप्चुअल है। इसके लिए क्लाइमेटोलॉजी के लिए एक स्पेशल बुक हम मैं बता रहा हूँ, डी एस लाल की, आपको मालूम भी होगा, डी एस लाल की क्लाइमेटोलॉजी जलवायु विज्ञान पढ़िए, और प्लस सविंदर सिंह की भी पढ़िए सब, क्योंकि सविंदर सिंह ने काफ़ी सरल भाषा में समझाया है और डी एस लाल जी ने उन्होंने काफ़ी अच्छे से समझाया, बट उन्होंने फिजिक्स का भी काफ़ी इस्तेमाल किया है इसमें क्लाइमेटोलॉजी के अध्ययन में। अगर आप साइंस स्ट्रीम के स्टूडेंट्स नहीं हैं तो आपको थोड़ी समस्या होगी, तो दोनों किताबों की हेल्प लेके पढ़िए, लेकिन डी एस लाल की ज़रूर पढ़िए, प्लस सविंदर सिंह क्लाइमेटोलॉजी के लिए।
बाकी टॉपिक्स के लिए सविंदर सिंह बेस्ट है, लेकिन क्लाइम क्लाइमेटोलॉजी के लिए डी एस लाल को भी आपको पढ़ना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करते हैं भारत का भूगोल। तो भारत के भूगोल में दो तीन राइटर के नाम बता रहा हूँ। डी आर खुल्लर की किताब ले सकते हैं, बेस्ट किताब है। दूसरे चतुर्भुज मामोरिया की किताब ले सकते हैं, उनकी भी अच्छी किताब है। तीसरा आप बंसल की किताब आती है, बंसल की किताब ले सकते हैं। ये तीन है, किसी भी एक राइटर की किताब ले लीजिए, उससे स्टडी कर लीजिए, पर्याप्त है। बट एक ध्यान रखिएगा, मार्केट से पतली किताब मत लीजिएगा जो थोड़ी मोटी हो, क्योंकि पतली किताब में क्या होता है कि कंटेंट कम होता है आपका, तो उसमें बहुत सारी चीज़ें संक्षेप में होती हैं। तो इसलिए अगर आप तैयारी कर रहे हैं और भविष्य में अगर आप I S, U P, P C S और इस तरह आयोग के भी जान रहे हैं, तो उन्हीं राइटरों की मोटी किताब लीजिए जो काफ़ी मोटी आती है, जिसमें कंटेंट ज़्यादा होता है। भारत का भूगोल हो गया। थिंकर्स की बात करते हैं तो थिंकर्स में माजिद हुसैन पढ़िए, काफ़ी ये बेस्ट है बस। और फिर मानव भूगोल की बात करते हैं, human geography, economic geography, population geography, इसके लिए एच डी मौर्य की बेस्ट किताब है। एच डी मौर्य किताब पढ़िए, बहुत अच्छी किताब है। अब ये हो गया आपके पास। इसके बाद प्रैक्टिकल मैपिंग के लिए तो मैं कहूँगा कि के सिद्धार्था की भूगोल आती है विद मानचित्र के साथ, बहुत अच्छी किताब है, पूरा वर्ल्ड ज्योग्राफी इन्होंने समझाया है मैपिंग के साथ। तो अगर हो सके तो ये भी पढ़िए के सिद्धार्था की, ये बेस्ट राइटर है अपनी फील्ड में, नेशनल फेम के राइटर हैं। अगर आपने ये किताबें पढ़ ली तो अगर आप आईएएस का भी एग्ज़ाम देंगे तो आराम से क्लियर हो जाएगा। बाकी और भी किताबें हैं, लेकिन मैं उनका नाम इसलिए नहीं ले रहा हूँ क्योंकि ये पढ़ लेंगे तो पर्याप्त है। पहले ये पढ़िए, ये इसको पढ़ने के बाद फिर गौची लियोंग की भी किताब आती है, और फिर अगर बेसिक्स आपको कमज़ोर है तो बेसिक्स के लिए आप एन सी पढ़ सकते हैं, एन सी मजबूत करिए। तो ये पूरा आपका कॉन्सेप्चुअल कवर हो जाएगा। अब बात आती है कि फैक्चुअल भी, क्योंकि फैक्चुअल क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं ज्योग्राफी में, तो फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए सबसे बड़ी चीज़ है आप परीक्षा वाणी आती है, परीक्षा वाणी एस के ओझा की, भौतिक भूगोल, भारत का भूगोल, पर्यावरण पारिस्थितिकी आती है, जनसंख्या आती है, तो ये सब परीक्षा वाणी आती है, परि भौतिक परीक्षा वाणी है। और फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन के लिए बहुत अच्छी किताब है, इसको पढ़िए फैक्चुअल के लिए। और दूसरी किताब, एक किताब मैं बता रहा हूँ जिसमें सारे टॉपिक कवर किए गए हैं, मतलब कि भूगोल के जो भी हम भारत का भूगोल अलग किताब मैंने बताई, क्लाइमेटोलॉजी की अलग बताई, लेकिन अगर आप सबको संक्षेप में एक में पढ़ना चाहते हैं और अच्छी किताब पढ़ना चाहते हैं तो महेश कुमार बर्णवाल की किताब आती है, नाम सुना होगा आपने, शायद आपके पास होगी भी किताब, ये स्टडी करिए। इसके अलावा आर सी तिवारी की भी किताब आती है सामान्य भूगोल, वो भी ले सकते हैं। और इसके अलावा एक बुक आती है स्पेक्ट्रम की, वो भी आप पढ़ सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा हो गया, तो लेकिन पहले आप शुरुआत करिए, जो कुछ शुरुआती राइटर्स के नाम होते हैं इनकी किताब पढ़िए। फिर इसके अलावा अगर आपको लगता है संक्षेप में, तो संक्षेप में परीक्षा वाली पढ़ लीजिए, महेश कुमार बर्णवाल की पढ़ लीजिए, या स्पेक्ट्रम ले सकते हैं, ये संक्षेप के लिए। लेकिन अगर डीप पढ़नी तो आपको अलग-अलग ही पढ़ना पड़ेगा। ओके। और इसके बाद अगर हम फर्स्ट पेपर पे बात आते हैं तो फर्स्ट पेपर के लिए आपने अभी एक ऑडियो सुना होगा मेरे मित्र सूरज सोनी, जिन्होंने बताया कि फ़र्स्ट पेपर में दस टॉपिक्स होते हैं और दस टॉपिक की उन्होंने अलग अलग किताबें अध्ययन की। बहुत अच्छी बात, अगर आप इतना कर सकते हैं तो ये करिए। अगर आप फ़र्स्ट पेपर में एक कोई किताब चाहते हैं, एक किताब की कि ज़्यादा किताबें आपको ना पढ़नी पड़े और तीस पैंतीस क्वेश्चन आप सही कर लें, तो उसके लिए मैं एक बुक का नाम बता रहा हूँ जो मैंने पढ़ा है मेरे हिसाब से। बाकी तो मार्केट में अरिहंत है, प्रतियोगिता साहित्य की आती है, उपकार की आती है, ल्यूसेंट की भी उपलब्ध है और तमाम पब्लिकेशंस की किताब आ रही है। लेकिन एक किताब जो मैंने पढ़ा, जिसको पढ़ के मुझे लगा कि ये काफ़ी बेस्ट किताब है और एक किताब में सारे दसियों टॉपिक कवर किए गए हैं और बहुत अच्छी तरीके से, और अगर आप इसको पढ़ते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको किसी और किताब पढ़ने की ज़रूरत है सिर्फ क्वालिफाई करने के लिए। अगर आपको बहुत डीप नॉलेज चाहिए तो आप अलग अलग किताब टॉपिक लेकर अध्ययन कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि आपको अपनी, आपको विशेषज्ञ बनना अपने सब्जेक्ट का, ना कि फ़र्स्ट पेपर में। आपको फ़र्स्ट पेपर में जहाँ तक तीस से पैंतीस क्वेश्चन भी सही करते हैं या तीस क्वेश्चन भी सही करते हैं तो पर्याप्त है। अगर आप चालीस पचास करते हैं तो वेल एंड गुड, वो तो बहुत ही अच्छी बात है, लेकिन एक एवरेज लेके चलना है। अगर तीस क्वेश्चन आप करते हैं तो बहुत अच्छी बात है। उसके लिए ये किताब का नाम नोट करिए फर्स्ट पेपर के लिए। पियर्सन पब्लिकेशन की बुक आती है, के वी एस मदान राइटर हैं इनके, के वी एस मदान और अंशु बाला, ये नाम लिख लीजिए, फिर से दोहरा रहा हूँ, K V S Madan, K V S Madan और अंशु बाला की फर्स्ट पेपर की शिक्षण और शोध अभिगमता करके किताब आती है, बहुत बेस्ट किताब है, इसको पढ़िए। ये पढ़ लेंगे तो आपको, मुझे नहीं लगता कि आपको दूसरी किताब पढ़ने की आवश्यकता है। हाँ, ये कहूँगा कि मार्केट में ये कम उपलब्ध है, तो अगर मार्केट में ना मिले तो आप ऑनलाइन इसको परचेज़ कर सकते हैं। ऑनलाइन परचेज़ करिए, अमेज़न, फ्लिपकार्ट हर जगह उपलब्ध है, जहाँ से मिले आप परचेज़ करिए, उसको स्टडी करिए। अब फर्स्ट पेपर की मैंने आपको बता दी, ज्योग्राफी सब्जेक्ट से रिलेटेड किताब बता दी। अब क्या करना आपको, इसके साथ साथ किताब पढ़ने के साथ आपको, अगर आप चाहते हैं जे आर एफ क्वालिफाई हो तो दस साल के पेपर क्वालिफाई जो हैं UGC NET के फर्स्ट पेपर के और अपने आपके सब्जेक्ट के, चाहे किसी भी सब्जेक्ट को हो, पॉलिटिकल साइंस, समाज शास्त्र, इतिहास, इंग्लिश, उर्दू, कोई भी सब्जेक्ट हो, आप उस सब्जेक्ट से रिलेटेड UGC NET के दस साल के पेपर हल करिए, बार बार हल करिए, रिवाइज़ करिए। ये दस साल के पेपर हल करेंगे तो इससे फ़ायदा ये होगा आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और किस किस नेचर के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, क्योंकि आपने पढ़ लिया और क्वेश्चन रिपीट नहीं होते, एक दो रिपीट होते हैं तो लेकिन उनकी क्वेश्चन के पूछने का तरीका बदल दिया जाता है, घुमा फिरा के पूछेंगे। तो जितने आप क्वेश्चन हल करेंगे उतना आपको फ़ायदा होगा। तो दस साल के पेपर लगाइए। इसके साथ ये करने के बाद भी अगर आपके पास समय बचता तो आप क्या कर सकते हैं, आपके सब्जेक्ट के, मान लीजिए आपका ज्योग्राफी सब्जेक्ट है तो ज्योग्राफी सब्जेक्ट में UGC NET के दस साल के पेपर लगाने के बाद ऑल ओवर इंडिया में जोग्राफ जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्ज़ाम में जोग्राफी के क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको भी हल करिए। जैसा मैं अपना एक्सपीरियंस बताऊँ, मैंने किताबें पढ़ी और 10 साल के पेपर्स UGC NET के हल किए ज्योग्राफी से रिलेटेड, फिर ज्योग्राफी से रिलेटेड जो यूपी पीसीएस के पेपर थे 10 साल के वो भी लगाए, आईएएस के प्री के पेपर्स वो भी हल किए, मेंस के भी जितना कर पाया मैंने वो भी पढ़े, और जो अदर स्टेट्स में ज्योग्राफी के जहाँ क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं उनको भी कोशिश की, उनका भी स्टडी मटेरियल इकट्ठा किया, उनके भी क्वेश्चन मैंने हल किए, प्रैक्टिस किए। और ये आपको मैं बता दूँ कि पूरे भारत में किसी भी सब कॉम्पिटेटिव एग्जाम में कोई भी सब्जेक्ट हो, क्वेश्चन वही सब घूमते फिरते रहते हैं और बस क्वेश्चन पूछने का तरीका बदल दिया जाता है। तो जितना आप लगाएंगे उतना आपको एक्सपीरियंस अनुभव होगा, उतने अच्छे से आप क्वेश्चन जब एग्जाम में एग्जामिनेशन हॉल में जाएंगे उतने अच्छे से क्वेश्चन आप हल कर सकेंगे, आपको ज़्यादा समय ही नहीं लगेगा, क्वेश्चन पढ़ते ही आप आंसर टिक करेंगे। तो ये चीज़ आपको करनी है कि किताबें पढ़िए, उसके साथ जितने ज़्यादा आप प्रैक्टिस सेट हल कर सकते हैं इसको करिए, क्योंकि practice makes a man perfect. तो प्रैक्टिस मत छोड़िए, जितने ज़्यादा क्वेश्चन आप हल कर सकते हैं हल करिए, और तो मैं यकीनन कह सकता हूँ आपका JRF एग्ज़ाम क्वालिफाई आराम से हो जाएगा, अच्छी मेरिट में हो जाएगा, कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं। और एक बात ये भी मैं कहूँगा कि एग्ज़ाम जब क्वालिफाई करते तो कट ऑफ लिस्ट मत देखिए कि इनका एससी का इतना जा रहा है, ओबीसी का इतना जा रहा है, जनरल का इतना जा रहा है। क्योंकि मैं एक बात कह दूँ कि मैं एससी कैटेगरी में हूँ और मेरा जनरल कैटेगरी में मेरा JRF एग्ज़ाम क्वालिफाई हुआ है, क्योंकि मैंने कभी नहीं सोचा कि मैं एज एस सी हूँ तो मुझे इतने पचपन परसेंट मार्क्स के हिसाब से तैयारी करने हैं, या वो ओबीसी है तो मुझको साठ लाना, मैं जनरल हूँ तो पैसे लाना। आप पढ़िए, आप मेहनत करिए अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए, एज अपने सब्जेक्ट में एक्सपर्टाइज गेन करने करने के लिए पढ़िए। तो जब आप इतनी मेहनत करेंगे तो कैसा भी एग्ज़ाम हो आराम से आप उसको क्वालिफाई कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। कभी भी कैटेगरी वाइज ये मत सोचिए कि अरे ओबीसी का पिछली बार इतना परसेंट गया था तो मैं उस हिसाब से तैयारी करूँ। हमेशा बड़ा सोचिए, बड़ा सोचेंगे तभी बड़े टारगेट आप अचीव कर सकते हैं। तो ये मेरी आप लोगों को सुझाव है और बस मैं आपका ज़्यादा समय ना लेते हुए आपको शुभकामनाएं देता हूं कि आपका पहली, आप सभी लोगों का जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं JRF एग्ज़ाम, उनका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो और जो उन्होंने अपने जीवन में लक्ष्य तैयार किया हो उसके लिए आगे बढ़ें। यही मेरी आपकी, आप सभी को शुभकामनाएं हैं और आज इसी के साथ मैं आप, आप सभी से धन्यवाद और विदा लेना चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों का।